नमस्कार, Gayatri jyotish kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। बहुत से लोगों का मेरे लिए फ़ोन आता है कि पंडित जी आप कभी भी वशीकरण से संबंधित जानकारी हम लोगों को नहीं देते हैं, बहुत कम ही आपके उस पे वीडियो हैं। दो या तीन वीडियो मैं वशीकरण के बारे में लेके आया हूँ। वैसे तो पाँच छः वीडियो हैं टोटल, किंतु वह अन्य तरीकों से हैं। किंतु आज मैं आप लोगों के लिए वशीकरण का एक अत्यंत सिद्ध, सरल व आसान एक ऐसा उपाय लेके आया हुआ हूँ। थंबनेल पे आप देख भी रहे होंगे। तो यह उपाय यदि आप कहीं पर भी सही तरीके से आजमाते हैं तो यह उपाय सिद्ध है, सरल है, तुरंत ही इसका असर देखने में आता है। बहुत से लोग कहते हैं कि हमारे घर पे कोई सदस्य हमारे वश पे नहीं है, जो कि पॉजिटिव है, सही है भाई, घर का सदस्य यदि वश पे नहीं होगा और सही तरीके से नहीं होगा, गलत जगह पे जा रहा होगा, तो वहाँ पर को वशीकरण करना कोई भी गलत नहीं है। लेकिन गलत जगह पे इसका प्रयोग आप ना करें तो बेहतर रहेगा, क्योंकि वशीकरण का कभी न कभी देर सवेर गलत परिणाम भी देखने में आता है। किंतु अत्यंत ही सत्य, सिद्ध, सरल व यह उपाय है। तो उपाय के बारे में बात करते हैं और हम आपसे निवेदन करेंगे कि सही जगह पे ही इसका इस्तेमाल आप करिएगा। तो बताया गया है कि शुक्रवार के दिन 21 पीपल के पत्तों को आप उस पे अष्टगंध से आप जिस व्यक्ति का भी वशीकरण करना है उसका नाम लिख दें। 21 पीपल के पत्तों में शुक्रवार को लाल अष्टगंध से, वैसे उस पर लाल रंग से पहले उसको रंग लेना है, किंतु उसके बाद अष्टगंध आपको कम दिखेगा तो अष्टगंध से भी आप उसको लिख सकते हैं। पूर्व में उसे गंगा जल या गोमूत्र से आप उसे धो सकते हैं। तो उस पे 21 बार जिसका भी वशीकरण है उसका नाम लिखकर उसे एक लाल कपड़े में 21 पत्तों को, 21 बार नाम लिखना है तो 21 पत्तों को रखकर उसमें कोई सड़ा नारियल, जो नारियल होता है, यानी कि कोई पुराना नारियल भी मिल जाए तो वह सड़े स्वरूप में ही हम मान सकते हैं, तो उसको उस पे रखकर और उसको बांध कर उसी दिन किसी निर्जन स्थान पर आपने उसे छोड़ देना है। निर्जन स्थान जहाँ पर कोई भी दूर दूर तक कोई व्यक्ति ना हो, किसी की भी नज़र, किसी व्यक्ति की नज़र उस पर ना पड़े, वहाँ पे छोड़ देना है और पीछे मुड़कर नहीं देखना है और सीधे घर को आ जाना है। तो बताया गया है कि इतना शक्तिशाली वशीकरण का यह प्रयोग है कि पहले बार में ही यह व्यक्ति को फल प्रदान कर देता है। अन्यथा आप आगे भी हर शुक्रवार, 2 4 5 शुक्रवार ऐसा कर सकते हैं। और इस कलयुग की बात है और मुझे पूरा विश्वास है कि सही तरीके से यदि आप किसी के लिए वशीकरण कर रहे होंगे सही मार्ग के लिए, जो जिसमें हित छिपा हो, अहित ना हो, तो अवश्य ही आपका वशीकरण इस प्रयोग से हो जाएगा। अष्टगंध से शुक्रवार को, वैसे इसमें यह भी है कि जैसे कोई पौर्णमासी शुक्रवार शुक्रवार को पूर्णमासी पड़ जाए, शुक्रवार को दीपावली पड़ जाए, शुक्रवार को कोई बड़ी अमावस पड़ जाए, तो कोई बड़े पर्व शुक्रवार को पड़ जाए, तो वहाँ पर को यह सिद्ध माना जाता है। आप किसी भी शुक्रवार से इसको प्रयोग कर आगे को लगातार कर सकते हैं, अभिष्ट फल प्राप्त होगा। आप वर्षों बिता देते हैं किसी चीज़ की सफलता के लिए, कई महीने लगा देते हैं, तो यह तो एक दिन का है, हर हफ्ते में करना है और अत्यंत सरल सिद्ध आसान है। इस दिशा में भी आप प्रयोग कर सकते हैं बहुत से लोग। तो यह जानकारी थी। यदि आप लोगों को जानकारी अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आगे बढ़ाकर share कर सकते हैं। और जो लोग चैनल पर नए आए होंगे उनसे निवेदन रहता है, यदि हमारी जानकारी आपको पसंद आती है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऐसी जानकारी के वीडियो देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल बेल आइकन को आप दबा सकते हैं। तो मिलेंगे ऐसी किसी अच्छी जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।